नमस्कार दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ shahi chana daal। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स हमें आधा केजी चना दाल की ज़रूरत है, जिसे हमें अच्छी तरीके से धो के और थोड़े से पानी में भिगो लेना है। ये देखिए इस तरीके से, और इसे एक घंटे के लिए फूलने के लिए रख देना है। उसके बाद हमें कुछ मसालों की ज़रूरत है। ये देखिए जैसे थोड़ा सा खड़ा धनिया है, जीरा है, काली मिर्च है, दो इलायची है, एक बड़ी इलायची है, चार पांच लौंग है। इसे हमें थोड़ा सा भून लेना है, हल्का सा रोस्ट कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, खड़े मसालों को हल्का सा भून लें दो तीन मिनट के लिए और इसे निकाल के ठंडा कर लें और इसे दरदरा पीस लें मिक्सर जार में। ये देखिए इस तरीके से। फ्रेंड्स हमें बहुत ही बारीक नहीं करना है, हमें हल्का दरदरा ही इसे पीसना है। भुने मसालों की खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमें ढेर सारे प्याज चाहिए, तकरीबन 500 ग्राम के करीब। ये देखिए फ्रेंड्स, और दो बड़े लहसुन भी चाहिए और थोड़ी सी अदरक चाहिए। चलिए फ्रेंड्स, अब हमें प्याज को छील के बारीक काट लेना है, लहसुन को छील लेना है और अदरक को भी ग्रेट कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने प्याज को अच्छी तरीके से धो के बारीक काट लिया है। फ्रेंड्स, आप इस चना दाल को बनाएंगे, आपको मटन और chicken की याद आ जाएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इन सभी चीज़ों की भी ज़रूरत है। जैसे दो बड़े टमाटर मैंने बारीक काट लिए हैं, लहसुन की कलियों को सिर्फ हमने छीला है, तेज़पत्ता, लाल मिर्च, हरी मिर्च और अदरक जो हमने ग्रेट किया था। फ्रेंड्स, लहसुन को हमें कुछ भी नहीं करना है, इसे खड़ा ही रहने देना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, 50 ग्राम के करीब शुद्ध देसी घी है। उसके बाद फ्रेंड्स हमें थोड़ा सा मीट मसाला चाहिए, थोड़ा सा नमक और हरी धनिया की पत्ती। चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे रखेंगे हम कुकर। कुकर को हल्का गर्म होने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे तकरीबन 100-150 ग्राम के करीब सरसों का तेल। फ्रेंड्स, इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा लगता है, तभी तो मटन chicken की याद आएगी। इस चना दाल को खा के आप मटन और chicken भी भूल जाएंगे। shahi chana daal। ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये तेल हल्का गर्म हो चुका है। इसमें हमने डाला तेज़पत्ता, लाल मिर्च, उसके बाद हरी मिर्च। इसे हम थोड़ा सा चटकने देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स इसमें हम डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज।
और इसे थोड़ा सा चला लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हमें इसे ढक के थोड़ी देर के लिए प्याज को हल्का नरम होने तक पकाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा नरम हो जाए। ये देखिए थोड़ा सा नरम हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे खड़े लहसुन। उसके बाद हम इसे चला लेंगे। चलाते हुए फ्रेंड्स थोड़ा सा हल्का ढक ढक के इसे हमें पकाते रहना है। बहुत ज़्यादा प्याज को लाल नहीं करना है, इसे हल्का गुलाबी होने तक पकाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप कंटिन्यू चलाते रहिए ताकि प्याज जो है नीचे से पकड़े ना। अब हम इसमें डालेंगे जो हमारे ग्रेट किए हुए अदरक हैं वो। ये देखिए फ्रेंड्स, कंटिन्यू चलाते हुए अब हमें जो खड़े मसाले दरदरे कूटे थे उन्हें भी मिला लेना है। इसे आप अपने आवश्यकता के अनुसार मिलाएं, जितने लोगों के लिए बना रहे हो उस हिसाब से। कंटिन्यू फ्रेंड्स चलाते रहिए इसे ताकि ये नीचे पकड़े ना। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर। ये friends one teaspoon friends meat masala है। अब इसे हम थोड़ा सा हल्का 20 से 30 सेकेंड के लिए पका लेंगे अच्छी तरीके से, ताकि मसाले जो है थोड़े से भुन जाएं। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमारे घी थे। फ्रेंड्स हमें सारे घी को डाल देना है। इसमें देसी घी की खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। जिन्हें हेल्थ इशू है वो सरसों का तेल और घी की मात्रा कम कर सकते हैं। फ्रेंड्स अब सब कुछ जो है लगभग लगभग पक ही चुका है। इसे थोड़ा सा हल्का पका लेंगे ताकि लहसुन भी हमारा पक जाए अच्छी तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये अच्छी तरीके से एकदम पक चुका है। ये देखिए लहसुन भी हमारे वो अच्छे तरीके से पक चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे जो भिगोए हुए चना दाल हैं वो, और इसे खूब अच्छी तरीके से चला लेंगे ताकि मसाले जो है चना दाल में खूब अच्छी तरीके से मिल जाएं। उसके बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स लास्ट में हमें इसमें डालना है कटे हुए टमाटर। उसे चला के हल्का पका लेना है एक से दो मिनट के करीब। ये देखिए फ्रेंड्स, सारे सामान को डाल के हमें एक दो मिनट थोड़ा सा पका लेना है।
ये देखिए फ्रेंड्स, एक से दो मिनट थोड़ा पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, चना दाल से थोड़ा सा ऊपर पानी होना चाहिए। ये देखिए एकदम इसकी गाढ़ी ग्रेवी तैयार होती है चना दाल की। अब हम इसे दो सीटी आने तक चने दाल को, क्योंकि ये पहले से भी भीगी हुई है चना दाल, इसे दो सीटी आने तक हम इसे पकाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हो चुकी है, दो सीटी आ चुकी है। अब हम ढक्कन को खोल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, कितनी ही लजीज दिख रही है ये। ये देखिए, मैं आपको नज़दीक से दिखा देती हूँ, ये कितना ही अच्छा दिख रहा है। अब हम इसमें धनिया की पत्ती डालेंगे। धनिया की पत्ती से इसका फ्लेवर और निखर के आएगा। देखिए फ्रेंड्स, चना दाल दो सीटी में कितना अच्छा पक चुका है। ये देखिए, एकदम मैं आपको दिखा दे रही है, चना दाल एकदम अच्छे तरीके से मैश हो जा रहा है। ये देखिए, हमारा shahi chana daal बन के रेडी है। अब इसे एक बाउल में सर्व करें, खुद खाएं, अपने घर वालों को खिलाएं। फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी होता है। इसे चावल और रोटी के साथ सर्व करें। Thanks for watching video. Bye bye.